उत्तर कोहल परियोजना पर भी काम शुरू किया था। यह सारे प्रोजेक्ट यहां के किसानों के भविश को उजवल बनाने वाले हैं। साथियों जार्खन की सरकार केंद्र सरकार के बीच से लेकर बाजार तक के अभियान को जमीन पर उतारने में जुटी हुई है। आज किसान परिवारों को स्मार्ट फोन देने की योजना की शुरुवात की गई। किसानों को चेक भी सौंपे गए हैं। इस योजना से प्रदेश के 27 लाग किसानों को फाइदा होगा। इस स्मार्ट फोन की वज़र से अब किसानों को फसल बिक्री से जुड़े डिजिटल लेंदेन में आसानी होगी। वो मौसम का हाल फोन पर देख पाएंगे। खेती की नई टेकनिकों के बारे में जान पाएंगे। और साथ ही सरकार की अन्य योजनाओं से भी सीधे जुड़ पाएंगे। साथ केंद्र सरकार हो या फिर जारखन की सरकार। किसानों को गरीबों को बिचोलियों से मुक्ती दिलाना ये हमारा दे है। यही कारण है कि चाहें राशन हो, स्कॉलर्शिप हो, पेंशन हो, हार सरकारी मदर सीधे लाबार्तियों के बैंक खाते में भेजी जा रही है। हाल में इस अभ्यान को विस्तार देते हुए छोटे किसानों के लिए बहुत बड़ी योजना बनाई गई है। हमारी सरकार प्रदान मंत्री किसान सम्मान नीदी लेकर आई है। इसके तहट ऐसे किसानों को जिनके पांस पांच एकडिया उससे कम भुमी हैं। उनको सीधे बैंक खाते में पैसे ट्रांसपर किये जाएंगे। अगले दस साल में साड़े साथ लाख करोड रुपिये हमारी सरकार किसानों के बैंक खाते में जमाय करेगी। इस नासी से उन्हें समय पर बीच करिदने, दवा करिदने, खात करिदने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी। और उनको शाहुकारों के घर बहुत उंचे ब्याद से पैसे लेने की नौबत से मुक्ति मिल जाएगी। इससे देश के लगवक 12 करोड किसानों को लाब मिलेगा, तो जारखन के 22 लाद किसान परिवारों को इसका सीधा लाब मिलने वाला है। साथियों, सबका साथ, सबका विकास के मंत्र पर चलते हुए केंद्र सरकार, गरीबों, वंचीतों, पिछडों, सोचीतों, आदिवासियों, महलाओं, नरजवानों, हर वर को ससक्त करने में जूटी है। इसी सोच के तहट आज दो बड़े सिक्षन संस्थानों का उद्गाटन और सिलान्यास किया गया है। इसमें एक महिलाओं से जुड़ा है और दूसरा हमारे आदिवासी समाज से। रामगड में महिला इंजिनेरिंग कॉलेज का आज उद्गाटन हुआ है। वहीं हजारी बाग की आचार्य विनोबाबावे उनिवसिटी में सेंटर फोर ट्राइबल स्टडीज का सिलान्यास किया गया है। साथियों जार्खन महिला ससक्तिकरण मामले में हमेशा अग्रणी रहा है। हजारी बाग की बेटी कैप्टन शिखा सुर्भी ने गणतंत्र दिवस की परेड में बाइक पर जो हुनर दिखाया। उसकी चर्चा पूरे हिंदुस्तान में हो रही है। रामगड का महिला इंजिरिंग कॉलेज भी कैप्टन सिखा सुर्भी जैसी अनेक बेटियां देश को देने वाला है जो नए भारत के नए संसकारों का स्रजन करेगी। ये पूर्भी भारत में पहला और देश का तीसरा कॉलेज है। जहां सिर्फ बेटियां ही एंजिरिंग की पढ़ाई कर रही है। भाई और बहनों केंद्र सरकार आदिवासी समाज को सिख्षा और कौशल से जोड़ने के लिए भी निरंतर प्रयासरत है। स्कूली सिख्षा हो या फिर उच्च सिख्षा आदिवासी समाज के युवासातियों को हर प्रकार की सहायता दी जा रही है। आचार यविनोवा भावे विश्व विद्याले में सेंटर फर ट्राइबल स्टरीज के बनने से यहां के समाज और संस्कृती को विस्तार से जानने और आने वाली पीडियों तक समाज के संस्कारों को पहुँचाने में मदद मिलेगी। इसी प्रकार जारखंड सही देश के तमाम आदिवासिक शेत्रों में एक लव्यम मॉडल स्कूल खोले जा रहे हैं। जारखंड में ऐसे करीब दो दर्जन स्कूल शुरू हो चुके हैं और सत्तर नए स्कूल खोलने पर काम चल रहा है। साथियों आदिवासिक शेत्रों में स्पॉर्ट की सुविधा को और बजबुत किया जा रहा है। ताकि हमारे जन जातिये युवां खेलों में और बहतर प्रदर्शन कर पाएं। जार्खन ने तो तिरंदाजी समय अनेक खेलों में देश को बड़े बड़े खेलाडी दिये हैं। ऐसे में जार्खन के युवां की ये शक्ति आने वाले समय में और निखर कर सामने आएगी। साथियों आज यहां बच्चों के पोसन से जुड़ी एक महत्वपूर्ण याउजना की शुरुवात भी की गई है। इसके तहट स्कूल में बच्चों को पैकेट में दूद दिया जाना है। इससे गरीब और आदिवासी समाज के बच्चों को कूपोशन की समस्या से मुक्ति मिलेगी। और जैसे हमारे मुक्षमंत्री जे ने बताया इस योजना का नाम कहना दुख्द योजना और एक प्रकार से भगवान सी कृष्चन को उन्होंने याद किया। उस जमाने के दूद और मक्षन की बातों को याद किया। मैं आशा करूँगा कि इस काना दुख्द योजना से यहां से बच्चे ऐसे हो नहारो ऐसे हो नहारो पुरे देश का माथा गर्व से उंचा हो केंद्र सरकार जो राष्टिय पोशन अभ्यान चला रही है उसको भी इस योजना से ताकत मिलेगी साथियों सिख्षा कौशल और पोशन के साथ साथ आदिवासी नायकों को सम्मान देने के लिए आजादी के प्रती अनेक योगदान को भविश्की वीडियों तक पहुँचाने के लिए भी अनेक प्रयास किये जा रहे हैं जारखन में बन रहा बिर्शा मुंडा संग्राले इसी का प्रमान है ये संग्राले महान आदिवासी स्वतंत्रता सेदानी बिर्शा मुंडा जैसे नायक की पहचान को सम्र्द करेगा ऐसे अनेक संग्राहले देश के अलग-अलग राज्यों में बनाए जा रहे हैं जिसमें केंद्र सरकार, राज सरकारों को मदद दे रही है ये मुजियम हमारे आदिवासी नायकों की याद तो दिलाएंगे ही साथ में परियटन के केंद्र भी बनेंगे साथियों मुझे खुशी है कि जारखन ने स्वच्चता की दिशा में बहुत सरानिय काम किया है साड़े चार वर्थ पहले जहां स्वच्चता का दायरा सिरफ बीस प्रतिशत्ता वही अब जारखन ने खुद को खुले में सौच से मुक्त कर दिया है रगुबरदास जी उनकी पूरी टीम इनके प्रसासन के सभी छोटे बड़े मुलाजीम सब को मेरी तरब लाख लाख बदाई रिकार्ड समय में 33 लाख से जादा टॉलेट बनाए गए है यह अपने आप में मुझे बताया गया है कि हजारी बाग का रिकार्ड इसमें भी सबसे बढ़िया है यहां सबसे कम समय में सबसे अधिक टॉलेट बनाए गए हैं इस उपलब्दी के लिए मैं आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों नजियों के पानी को साप करने वाले अनेक प्रोजेक्स का भी आज चलान्यास और उद्गाटन किया गया है साहिव गवर्ण सीवर ट्रिक्मेंट प्लान का उद्गाटन हुआ है वही राजमाल सीवर ट्रिक्मेंट प्लान के निर्मान कारकी आज से शुरुवात हो गई है नमामी गंदी गई प्रोजेक के तहर बोटर ट्रिक्मेंट के साथ साथ गाटों के सुन्दरी करण का भी काम किया जा रहा है मदुसुदन गाट के सुन्दरी करण का भी काम पुरा हो चुका है यह सारे कारिया यह परियोजनाओं इसलिए हो पा रही है क्योंकि साड़े चार साल पहले आपने केंदर में पूर्ण बहुमत वाली सरकार चुनी मैं देश के विकास के लिए देश के हर छेत्र के विकास के लिए पूरी निष्टा के साथ पूरी इमानदारी के साथ दिन रात जितना भी कर सकता हूँ करने में कोई कभी नहीं रहने देता हूँ आपका आशिरवाद मुझ पर ऐसे ही बना रहे इसी कामरा के साथ अपनी बात समाप्त करता हूँ मेरे साथ दोनों मुठी बंद करके पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद कि बहुत बहुत धन्यवाद माने ये प्रथान मंत्र जी आपके आशिरवचनों के लिए शुक कामनाओं के लिए जार्खन आगमन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि बहुत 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 धन्यवाद कि बहुत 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 झाल झाल झाल